हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है।
आपके नेता रंग में भंग कर रहे हैं, भड़का रहे हैं ना।
नहीं नहीं, अरे मैं काहे के लिए हमारा नेता रंग अब अब फिर वही बात, सच बोलना भड़काना है। हाँ। जब कोई भाई मेरा नमाज पढ़ने के लिए उसी बस में अगर उसको समय हो जाए और वो नमाज पढ़ना चाहे तो उस पर मुकदमा दर्ज ना हो, ये भी तय होना चाहिए।
क्या मजबूरी हो गई ओवैसी साहब को डिफेंड करना पड़ रहा है?
ओवैसी साहब को डिफेंड नहीं कर, हम देश के लोगों का देश के लोगों को डिफेंड कर रहे हैं, देश के संविधान को डिफेंड कर रहे हैं।
हाँ।
ये तो भाई चाटुकारिता की पराकाष्ठा हो रही है कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। अरे भैया ठीक है, तू अपना कलाकारी कर, गाना गा। वो भारतीय जनता पार्टी का प्रोग्राम है, माननीय प्रधानमंत्री जी को ही कैमरा फोकस कर रही है। आज आप देख लो गोदी मीडिया जो लोग चैनल चला के देख रहे हैं, किसी भी चैनल पे आप देख लो, या तो अयोध्या का निर्माण वहाँ का डिबेट चलेगा आपको, या मोदी जी हमारे जहाँ तपस्या कर रहे हैं, मंदिर भ्रमण कर रहे हैं, उसको दिखाया जा रहा है।
नहीं तो राम का प्रतिष्ठा हो रहा है तो प्राण प्रतिष्ठा।
लेकिन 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 ज्वलंत मुद्दा नहीं, नहीं, प्राण प्रतिष्ठा होना चाहिए, हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है।
आपके नेता रंग में भंग कर रहे हैं, भड़का रहे हैं ना।
नहीं नहीं, अरे मैं काहे के लिए हमारा नेता रंग अब अब फिर वही बात, सच बोलना भड़काना है।
हाँ।
सच, अगर वो सच बोल रहे हैं, अगर वो गलत बोल रहे हो तो मुकदमा होता उनके खिलाफ, गलत बोल रहे होते तो मुकदमा होता उनके खिलाफ, वो गलत नहीं बोल रहे इसलिए वो ठीक हैं। और दूसरी बात, जो आज ये गोदी मीडिया ये दिखाने का काम कर रही है, आप देखो बिहार में औरंगाबाद में क्या कांड होता है, उसे कौन सी मीडिया कितने मिनट तक अपने चैनलों पे दिखाई। यहाँ आप खतौली में देखो एनकाउंटर होता है मोटरसाइकिल चोरी के नाम पर, किस मीडिया ने दिखाने का काम किया। गाजियाबाद में आपको नित्य अखबार पलट के देखो, कोई ऐसा दिन नहीं कि लूट, लूट चोरी हत्या चैन स्नैचिंग नहीं हो रहा है, लेकिन मीडिया इसे नहीं दिखाएगी। राम राज्य चल रहा है, राम राज्य का मतलब है कि जो जिस मजहब को मानता हो उसे मानने की पूरी आज़ादी मिलनी चाहिए। अब हमें गाहे बगाहे पता चला कि बसों में राम धुन चलेंगे, नहीं चलना चाहिए, चलना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है हमें।
हाँ, तो क्या दिक्कत है, चलने दीजिए।
लेकिन जब कोई भाई मेरा नमाज पढ़ने के लिए उसी बस में अगर उसको समय हो जाए और वो नमाज पढ़ना चाहे तो उस पर मुकदमा दर्ज ना हो, ये भी तय होना चाहिए। अगर किसी का परिजन अस्पताल में हो और उसके स्वास्थ्य के लिए, स्वास्थ्य होने के लिए अपने भगवान से, अपने अल्लाह ताला से अगर वो वही कैंपस में बैठ के दुआ करने लगे तो उस पर मुकदमा नहीं होना चाहिए। आप गरबा करो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर हम भी दुआ करें, हमारे लोग भी दुआ करें, हिंदुस्तानी तो हैं वो भाई, इतने राम तो हमारे जालिम नहीं थे। राम ने तो कभी नहीं कहा कि रावण तो ये काम पूजा मत करे। राम तो मेरे वो राम रहे कि रावण को बाण लगने के बाद भी उसको इतनी महानता दी कि अपने छोटे भाई से बोला कि जाओ जाके उनसे शिक्षा लो, महान आदमी थे वो। तो हम तो बुरे लोगों में भी अच्छाई ढूंढने वाले लोग हैं। हमारा राम वो रहा है और ये, ये राम का वो भक्त बना हुआ है कि काल नेवी की तरह अपना कहते हैं कि हर पीला चीज़ जो है सोना नहीं हो सकता और हर भगवा जो है धारी संत नहीं हो सकता। तो ये स्थिति है।
पंडित जी रास्ते से भटक गए हैं क्या?
कौन से रास्ते से, किस रास्ते से हम भटक गए?
क्या मजबूरी हो गई ओवैसी साहब को डिफेंड करना पड़ रहा है?
ओवैसी साहब को डिफेंड नहीं कर, हम देश के लोगों का देश के लोगों को डिफेंड कर रहे हैं, देश के संविधान को डिफेंड कर रहे हैं।
हाँ।
देश के लोग आज कराह रहे हैं, वहां तक आपकी कैमरा नहीं पहुंच पा रही है साहब, और अगर आप पहुंचाना भी चाहो तो हो सकता है कहीं पुलिस का डंडा आप तक ना पहुंच जाए। इसलिए आप भी अपने बचाव करते हुए ही मामले को उठाते और बैठाते हो।
हम्म, अगर इस वक्त आपको जो लोग सुन रहे होंगे उनसे क्या कहेंगे आप राम मंदिर को लेकर?
देखिए, मैं तो सबसे पहले अपने राम से कहूँगा कि हे राम, मौसम दीन न दिन हिता तुम समान रघुवीर, अस बिचारी रघुवंश मनी हरहूँ विसंभव पीर। यानी कि आज इस भारत में आपके नाम पर, आपके लोगों पे बेइंतहा जुल्म हो रहा है। हे राम, आपके नाम पर अपनी बुराइयों को छुपाने का प्रयास किया जा रहा है। आप आ रहे हैं, खुशी है, लेकिन खुशी तब होगी जब हिंदुस्तान के हर चेहरे पे चमक मिल जाए, रोजगार मिल जाए, शिक्षा मिल जाए, स्वास्थ्य मिल जाए, तो हम समझेंगे कि राम राज्य आ गया।
कितना भी कुछ कर लीजिए, राम आएंगे ही।
देखिए, राम आज नहीं आएंगे, आ रहे हैं। राम जी का जन्म कोई 22 तारीख को नहीं होने जा रहा है। राम जी का जन्म 10,114 वर्ष पहले हो चुका है, 5,114 वर्ष पहले हो चुका है। और राम हमें भी लाने वाले, मोदी जी को भी लाने वाले, मोदी जी के बाबा के बाबा के बाबा के बाबा के लाने वाले भी राम ही है। तो राम को लाने की हस्ती किसकी है? ये तो भाई चाटुकारिता की पराकाष्ठा हो रही है कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। अरे भैया ठीक है, तू अपना कलाकारी कर, गाना गा, लेकिन चाटुकारिता की पराकाष्ठा को पार मत करो, क्योंकि कलाकार कवि जो होता है ना, वो सूर्य की किरणों से भी तेज होता है। कवि जब कुछ लिखता है तो उसका मायने होना चाहिए। रामधारी सिंह दिनकर थे, कांग्रेस के वो सांसद थे, लेकिन उन्होंने त्याग पत्र दे दिया था इंदिरा जी के सामने, कहा कि क्षम याचना नहीं अब रण होगा, क्योंकि जनता भूखी मर रही है और तुम यहां अपना आडंबर में लगे हुए हो, तो जनता को रोटी मिल जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी, आपने सभी सवालों के जवाब बारीकी अंदाज में दिए, जिनका साफ तौर पे कहना है कि राम का जन्म बहुत पहले ही हुआ है और राम को कोई ला नहीं सकते हैं।
चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।